I am Narendra Kumar Sharma. I am starting chapter 4 for class 6A in science. Video number 1, name of chapter Sorting Material into Groups. Sorting material into group अर्थात मटेरियल को ग्रुप में बांटना, जो पदार्थ हैं उनको समूह में छांटना। अब शॉर्टिंग का मतलब होता है छांटना, मटेरियल पदार्थ हो गए या वस्तुएं हो गई, ग्रुप माने समूह है। अब जो इसमें फर्स्ट टॉपिक है वो ये है ऑब्जेक्ट्स अराउंड अस, अर्थात हमारे चारों तरफ विभिन्न प्रकार की वस्तुएं दिखाई देती हैं और यदि हम नाम गिनवाएं तो ये इम्पॉसिबल हो जाएगा, इतनी सारू, सारी वस्तुएं हम अपने चारों तरफ देखते हैं। बच्चों एग्जाम्पल के तौर पर जैसे चेयर है, भाई ऑफिस में भी होती है, घर पे भी होती है। बुलक कार्ट बैलगाड़ी है, गांव में जाएं तो आपको ये पहले चलती थी। और ए साइकिल, साइकिल सभी चलाते हैं। बुक आप लोग यूज करते हैं, पेन कॉपी है, सिलाई मशीन हो गई है, कॉट हो गई, बोतल हो गई है, कूलर हो गया, etcetera. The different things you see around yourself. अब बच्चों, अब हम जो है वस्तुओं को एक तरह से ग्रुप में कैसे बांटें, यानी कि क्या चीज, जैसे शेप के आधार पर बांट सकते हैं हम ग्रुप में। जैसे कुछ राउंड शेप में होती हैं, कुछ वस्तुएं राउंड शेप में होती हैं, गोल आकार होता है, जैसे रबर बॉल है, गोल आकार की होती है बच्चों, ठीक है। कुछ सर्कल टाइप की होती हैं, जैसे साइकिल का जो व्हील है वो ऐसे सर्कल टाइप का होता है। ऐसे ही कुछ रेक्टेंगल साइज की होती है, जैसे बुक वगैरह हैं, है, वो रेक्टेंगल शेप में हो गई। कुछ स्क्वायर शेप में होती हैं, जैसे चॉक डस्टर हो गया बच्चों। तो अलग-अलग कुछ ट्रायंगल शेप में होती हैं। ऐसे ही अलग-अलग आकृति में वस्तुएं पाई जाती है बच्चों। नंबर टू, इडेबल। इडेबल का मतलब खाने योग्य। कुछ वस्तुएं ऐसी हैं जिनको हम खाते हैं, यूज करते हैं अपने ईटिंग पर, जैसे फ्रूट्स हो गए बच्चों, हैं, एप्पल, मैंगो एक्सेट्रा। और आपकी वेजिटेबल हो गई, जैसे रेडिश हो गई, हैं, और टमाटो हो गया एक्सेट्रा। ये इडेबल थिंग्स हैं। कुछ इडेबल नहीं होती बच्चों, जैसे टेबल हो गया, है, बोतल हो गई, ये इडेबल नहीं है।
एक हम मटेरियल किसकी बनी हुई है वस्तुएँ, यानी कि material used in the object और द मेट, मतलब कौन सा मटेरियल लगा हुआ है ऑब्जेक्ट्स में। जैसे कुछ प्लास्टिक की बनी ऑब्जेक्ट्स हो सकती हैं, जैसे आ, कहें कि हम प्लास्टिक की आपकी बोतल हो गई, चेयर हो गई है, और बहुत सारी चीज़ें हो गई बच्चों, टॉयज़ वगैरह, ठीक है। तो ये किसकी बनी हुई होंगी? प्लास्टिक की। अब कुछ वुड्स की बनी होती है, जैसे कॉट्स है, चारपाई है आपकी, टेबल है, है और आपकी चेयर है। आ, मैं आपको बता दूं कि यह एक ही चीज़ कई बार एक से अधिक मटेरियल की बनी होती है। सपोज चेयर आयरन की बनी हो सकती है, प्लास्टिक की बनी हो सकती है, वुड की बनी हो सकती है, समझे नहीं? तो इस तरह से ये कह सकते हैं। तो वुड की भी जैसे बोट वगैरह है वो वुड की बनी हुई होती है बच्चों। कॉटन, कॉटन की आप जानते हैं कि यूनिफॉर्म में काम आ सकता है, जैसे शर्ट में है, ट्राउज़र में है और पेंट वगैरह है, कॉटन की बनी हो सकती है एक्सेट्रा। फिर कुछ चीज़ पेपर की बनी होती है, जैसे न्यूज़पेपर हो गया बच्चों, ठीक है, आपकी कॉपी हो गई, बुक हो गई, ये किसकी बनी होती है? पेपर की। कुछ मड की बनी होती है, मिट्टी की बनी होती है, सॉइल की बनी होती हैं, जैसे पिक्चर हो गया, घड़ा आप जो यूज़ करते हैं, दिए यूज़ करते हैं, ये किसके बने होते हैं? सॉइल या मड के, समझे नहीं, मिट्टी के बने हुए होते हैं। तो इस तरह से मटेरियल किसके बने होते हैं ये भी बात डिपेंड करती है, उनको इडेबल है नहीं है इडेबल है, उनकी शेप के आधार पर हम उनको ग्रुप में बांट सकते हैं, समूह में बांट बांट सकते हैं। अब बच्चों टेबल 4.1 पहली टेबल है ऑब्जेक्ट और यहाँ material they are made of, और किस मटेरियल की वो बनी हुई है। ऑब्जेक्ट में यदि प्लेट ले ले, थाली, थाली बच्चों आप जानते हैं कि प्लास्टिक की बनी हो सकती है, हैं, जैसे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की, ठीक है, और स्टील की बनी हो सकती है, और ग्लास कांच की बनी हो सकती है एक्सेट्रा। अब यदि पेन की बात करें तो पेन जो है वो प्लास्टिक का बना हो सकता है, मेटल भी उसमें लगी हो सकती है, है इस तरह से। तो ये रहा कि भाई ऑब्जेक्ट और वो किस मटेरियल से बनकर तैयार है। फिर table 4.2 material object made of these material. देखिए इनमें मटेरियल जैसे वुड हो गया, वुड से कौन कौन सी चीज़ मिलकर बनी होती है, जैसे चेयर बनी होती है वुड की, टेबल बनी हो सकती है, प्लो हल, हल आप गांव में जाएं तो ये खेत जुताई के काम में आते हैं, हैं ये पावर ड्रिवन भी होते हैं, ट्रैक्टर वगैरह से चलते हैं बच्चों, या बैलों से भी चल सकते हैं। फिर बुलक कार्ट जिसको बैलगाड़ी कहते हैं वो भी लकड़ी की बनी हो सकती है, और बहुत सारे सामान बने सकते। पेपर की बात करें तो बुक्स आपकी नोटबुक्स हैं, न्यूज़पेपर हैं, टॉयज हैं, ये सब किसके बने हो सकते हैं? पेपर के बने सकते हैं, पेपर बोर्ड्स वगैरह आदि।
ऐसे ही बच्चों यदि लेदर की बात करें तो शूज़ और बेल्ट जो आप लगा के आते हैं, पर्स आदि जो है ये लेदर के बने हो सकते हैं। फिर प्लास्टिक की, जैसे चेयर हो गई है, चेयर हो गई आपकी, और इस तरह से टेबल हो गई है, पेन हो गया, एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें जो प्लास्टिक की बनी हो सकती हैं, बकेट्स हैं, बोतल हैं, एक्सेट्रा। कॉटन की भी मैंने आपको बताई, जैसे शर्ट हो गया, ट्राउज़र पजामा हो गया है, और आपका लोअर वगैरह हो गया, यानी यूनिफॉर्म में काम आते हैं, पैंट वगैरह हो गई एक्सेट्रा, ये कॉटन की बनी हो सकती हैं। गर्मी के समय कॉटन के क्लोथ की बड़ी डिमांड होती है बच्चों, आप जानते हैं। तो this is the end of the video. I will discuss again the next topic. Thank you.